आज हम लोग जो है पूर्ण वर्ग संख्याएँ दी गई हों तो उनका वर्गमूल कैसे निकालते हैं, उसकी एक छोटी सी शॉर्ट ट्रिक है। मीन्स हम पूर्ण वर्ग संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करने की ट्रिक ये पढ़ेंगे, ठीक। तो आपको एक चीज़ तो पहले हम बता दें, जैसे कि एक का वर्ग, ये तो रटा ही हो भाई, ये तो सिंपल सा है। एक का वर्ग क्या होता है? एक होता है। दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, छः का वर्ग छत्तीस, सात का वर्ग उनचास, आठ का वर्ग चौंसठ, नौ का वर्ग इक्यासी और दस का वर्ग सौ। तो ये ज़रूरी है, ये तो आपको याद होना मस्ट है। अब चलिए कोई भी पूर्णांक संख्या हम लेते हैं। चलिए एक क्वेश्चन आपके लिए लाते हैं, कोई भी ले लेते भाई। Under root one thousand eighty nine ले लीजिए, ये पूर्ण संख्या है। और आपको एक चीज़ याद होनी चाहिए भाई, पूर्ण वर्ग संख्याएँ हैं अगर तो उनके यूनिट मीन्स इकाई पर एक चार नौ छः पाँच छः मीन्स नौ चार एक ये जीरो मीन्स कौन कौन से अंक नहीं होते हैं पूर्णांक संख्याओं में? दो नहीं मिलेगा, तीन नहीं मिलेगा, सात नहीं मिलेगा, आठ नहीं मिलेगा। मीन्स दो तीन सात आठ, इन चार अंकों को छोड़कर यदि जीरो से लेके नौ तक के अंक में जो हैं तो जान लीजिए पूर्णांक संख्या है। चलिए हम एक पूर्णांक संख्या लिए जो उस पर आज हम लोग पढ़ेंगे, एक हज़ार नवासी। तो इसके लिए क्या करिएगा, दाहिनी तरफ से आप जोड़ा बनाते हैं, जोड़ा बना लीजिए। इसका इकाई अंक कितना है? नौ। केवल इकाई अंक से मतलब है, इकाई अंक कितना है इसको अपने माइंड में रख लीजिए, नौ है। अब नौ किसका भाई, किस किस का वर्ग है? आप देख रहे हैं तीन का वर्ग है नौ, और कहीं है सात का वर्ग है नौ।
तो इसका मतलब जो भी हमारा वर्गमूल होगा उसका इकाई अंक या तो तीन होगा या तो सात होगा। अब क्या करना है, अगले पेयर की ओर बढ़ते हैं। कितना है, दस है। तो दस के लिए आपको ये ध्यान देना है कि दस के निकटतम पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी है। तो दस के निकट में देख लीजिए भाई, या तो आप तीन त्रिक का नौ, उसके बाद चार चौक सोलह, मीन्स ये तीन का वर्ग नौ होगा और चार का वर्ग सोलह होगा। इसी के बीच है दस। तो इसमें करना क्या है, ये आपका इकाई अंक है भाई, इसी में से भी आएगा कोई ना कोई। क्या करिएगा, जिनका जिनका वर्ग है उनका गुणा कर लीजिए, तीन गुणे चार आया कितना, बारह। कितना आया, बारह। अब अपने इस जो जोड़ बचा जोड़ा था उसका कंपेयर करिए, तुलना कर लीजिए कि दस आपके बारह से छोटा है कि बड़ा है। तो भाई दस जो है वो छोटा है बारह से, इसलिए इकाई पर क्या होगा, इकाई अंक आप जान लीजिए, आप तीन और सात में छोटा अंक कौन है, तीन है। इकाई अंक तो पता चल गया तीन। और इस ट्रिक में आपको हमेशा के लिए बता दें, अब जो दहाई अंक आएगा जो इनमें छोटा होगा वही होगा। तो इसका मतलब हो गया इनमें छोटा कौन है, तीन। तो इसका मतलब हो गया कि अंडर रूट एक हज़ार नवासी का वर्गमूल कितना आएगा, थर्टी थ्री आएगा। कंफर्म। तो ये रही ठीक एक ट्रिक। इस चलिए एक एग्जांपल और आपको हम दिखा देते हैं। कोई अंक ले लेते हैं पूर्ण वर्ग में, चलिए ये ले लीजिए दो हज़ार दो सौ नौ। अब इसमें भी क्योंकि इस, इसको इसलिए चूज कर रहे हैं, ये छोटा वाला इसमें बताया ना कि दस छोटा था इसके गुणनफल से, तो हमने छोटा अंक लिया था, छोटा ही क्या अंक। अब की देखते हैं क्या होता है, नौ, फिर वही देखिए नौ आपका किसका किसका वर्ग भाई, तीन का वर्ग है और सात का वर्ग है। इसका मतलब इकाई तो पक्का है कि या तो तीन या तो सात, ठीक। अब जब इकाई तीन है तो अब आप यहाँ चलिए बाईस, बाईस किसके निकटतम है, तो चार चौक सोलह, चार का वर्ग सोलह होता है और पाँच का वर्ग पच्चीस होता है। इसी सोलह और पच्चीस के बीच ही बाईस छुपा है। तो अब क्या करते हैं, इन संख्याओं का गुणा कर लेते हैं। चार गुणे पाँच कर लीजिए, कितना आया, बीस। अब कंपेयर करिए, आपका बाईस जो है बीस से बड़ा है, बड़ा है इसलिए इकाई अंक तब क्या हो जाएगा, इकाई अंक बराबर हो जाएगा सात, क्योंकि बड़ अब इसमें बड़ा इकाई में बड़ा कौन है, सात, तो इकाई अंक सात आ गया बड़ा। और दहाई के लिए हमने बताया जो इनमें छोटा, जिसका छोटा वर्ग वही वाला लेना है, तो चार हो जाएगा। इस हिसाब से under root two thousand two hundred nine का Squre root क्या आ जाएगा, फोर्टी सेवन, सैंतालीस। ठीक, ये रहा। इस ढंग से आप चाहें तो और भी निकाल सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। प्लीज़ आप मेरे चैनल पर यदि नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी शॉर्ट ट्रिकें आपको हम लाते रहेंगे। अभी पूरे वर्गमूल की पूरी श्रृंखला लेकर हम आएंगे, क्योंकि ये बताना ये कॉम्पिटिटिव अभी है, एकेडमिक भी डालेंगे। ऐसा नहीं कि एकेडमिक वाले बच्चे निराश हों, उनके लिए भी जैसे आपको गुणनखंड विधि से और भाग विधि से दोनों विधियों से करके समझाया जाएगा। प्लीज़ आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सपोर्ट करिए।